कानपूर से हमारे रिपोर्टर अश्रोक कुमार के एक सवाल पर कानपूर नगर के डियम ब्रह्मदेव राम तिवारी दो कदम पीछे क्यों हट गए सवाल सुनक डियम पीछे क्यों गए इस बात को समझने के लिए आपको थोड़ा पीछे चलना होगा दरसल हमने कुछ दिन पहले ही एक खबर चलाई थी नगर निगम में सहायक नगर आयूक तो पूजात्र पार्टी हमें बताती हैं किस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं और मदद मांग सकते हैं खबर देखने के बाद हमारे एक दरशक ने मदद के लिए फोर लगाया लेकिन फोर नहीं लगा फिर दरशकों ने हम से शिकायत की हमने तुरंट डियम से सवाल पूछा तो डियम जबाब देने से बस्त नजर आये सुनिए हमारे समवादाता किस सवाल पर डियम ने क्या जबाब दिया नंबर जारी किया गया है उन नंबर पर जब फोन किया जाता है तो नंबर ज़्यादा तर वो पिक नहीं किया जा रहा है ऐसे में लोग बहुत सारे परेसान है कानपूर महानगर में जो भूँ को मर रहा है गरगर सुविदा पहुचाने के लिए सरकार की तरफ से कई नंबर जारी किये गये नंबर पर फोन लगता है या नहीं हमने कैमरे पर कोशिश की जानने की जो हुआ वो बेहद अफसोस जनक है हमारा मकसद सिर्फ खबरो को दिखा कर रहे हैं और यहां कोई नहीं आता देने आला हमारा मकसद सिर्फ खबरो को दिखा कर पला जहारना नहीं है बलकि हम जिम्मदारी से जनता की सवाल को भी उठाते हैं डीम ग्लोबल भारत रिपोर्टर के फोन पर भी एक्शन लेते हैं जिसकी हम तारीफ करते हैं ऐसे में डीम को इस खबर पे भी एक्शन लेना चाहिए